अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस विधि से आप हल्दी के पानी का छिड़काव अगर आप अपने घर में करते हैं तो आपकी जितनी भी आर्थिक समस्या है वो चुटकियों में दूर होती है। आइए जानते हैं कैसे। नमस्कार, मैं हूं Vaibhava Nath Sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभव वन। मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे 28 नवंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2075 मास चल रहा है मार्गशीर्ष का, तिथि कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है, बुधवार का दिन है, नक्षत्र है पुष्य, योग है ब्रह्मा और करण है गर। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। आज आपका दिन जो है बहुत ही शुभ फलदायी सिद्ध होने वाला है। आज आपके जो बिगड़े हुए काम थे या जिन काम में कोई विघ्न आ गया, कोई व्यवधान आ गया, आज वो काम बन सकते हैं, उनको आपको आज प्रयास जरूर करना चाहिए। ओम बम बटुकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें, आपके लिए बहुत बेहतर होगा। मानसिक थकान और उदासीनता को आपको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाहिए। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप पूर्व निर्धारित कार्य में सफलता प्राप्त कर सकेंगे। काले कुत्ते को इमरती दें, परिश्रम से पीछे ना हटें। देवी भगवती की पूजा आराधना करना, दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। मिथुन राशि। उदर या मस्तक पीड़ा आज आपको परेशान कर सकती है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान देना चाहिए। नौकरी व्यापार की स्थिति आज आपके लिए सुखद रहने वाली है। चिंता मुक्त रहने के लिए कुछ योग और प्राणायाम का सहारा लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। सोच समझ करके बोलें, नपातुला बोलें। भगवान राम की पूजा आराधना करना, राम रक्षा स्त्रोत का पाठ आपके लिए शुभ फलदायी सिद्ध होगा।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद।
कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज कोई नई व्यापारिक शुरुआत या विदेश प्रवास करने से बचना चाहिए। मां दुर्गा की आराधना आपके लिए भी शुभ फलित होगी, तो दुर्गा सहस्त्रनाम का पाठ करें या ओम दुम दुर्गाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। व्यर्थ की बातों में खुद को लगा करके अपने बहुमूल्य समय का नाश न करें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपके क्रोधी स्वभाव से घर में अशांति रह सकती है। परिवार पर ध्यान देना होगा, निराशा से बचना होगा। ओम गजाननाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए शुभ फलदायी सिद्ध होगा। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए अपनी मधुर वाणी और लोकप्रिय व्यवहार के कारण आप लोगों के प्रिय पात्र बने रहने वाले हैं। अपने छोटे बच्चों की गतिविधि पर आज आपको नियंत्रण लगाना होगा, तनाव न लें। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी सिद्ध होगा। तुला राशि। व्यापार में अप्रत्याशित आर्थिक लाभ आज आपको मिल सकता है। मां काली की पूजा आराधना आपके लिए बहुत ही लाभकारी होगी। गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आप बचें। <clears throat> वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए सरकारी काम में सफलता मिले तथा मित्रों और स्नेहीजनों से आपको लाभ मिले, ऐसे योग आपके लिए बनते हैं। वृद्ध की सेवा करें। एक से अधिक प्रेम संबंध रखने से आपको बचना चाहिए। हनुमान जी की पूजा आराधना आपके लिए लाभकारी रहने वाली है। धनुराशि।
आज आपको शारीरिक रूप से कुछ अस्वस्थता का अनुभव हो सकता है, तो बहुत ज़्यादा भागदौड़ करने से आपको बचना चाहिए, तनाव लेने से आप बचें। धार्मिक स्थान में समय व्यतीत करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। परिवार की तरफ से अगर आपको कुछ सुझाव दिया जाए, कुछ बात कही जाए तो उसको आप अनदेखा बिल्कुल भी मत करिए। मकर राशि, मानसिक स्थिति अच्छी रहने वाली है, तनाव मुक्त आप रह पाएंगे। सफेद वस्तु का दान करें, क्रोध करने से बचना चाहिए। ओम सोम सोमाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। <clears throat> कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज उत्साह में कमी आने से आपकी एनर्जी, स्फूर्ति जो है वो घटती हुई सी आपको फील होगी। काली वस्तु का दान करना, शनि चालीसा का पाठ करना आपके लिए लाभकारी होगा। किसी की निंदा करने से आपको बचना चाहिए। मीन राशि, कार्यक्षेत्र में उच्च पदाधिकारियों से सावधान रहना आपके लिए बहुत जरूरी है। लाल वस्तु का दान करना, आत्मविश्वास में कमी ना होने देना आज आपके लिए बहुत ही विशेष रहने वाला है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान विष्णु की पूजा आराधना आप करें, पुरुष सूक्त का पाठ करें तो आपको फायदा अवश्य मिल सकता है। तो मित्रों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस विधि से आप हल्दी के पानी का छिड़काव अगर आप अपने घर में करते हैं तो आपकी जितनी भी आर्थिक समस्या है वो चुटकियों में दूर होती है। आइए जानते हैं कैसे। आजकल आप देख रहे होंगे बहुत समय से लगातार खर्चे लोगों के बढ़ रहे हैं, लोगों की इच्छाएं बहुत बढ़ रही हैं, उसी हिसाब से महंगाई लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो इससे प्रतीत होता है कि आने वाले समय में चाहे जितना भी पैसा हो वो कम ही लगेगा। लोगों की आकांक्षाएं, लोगों की महत्वाकांक्षाएं, लोगों की डिमांड्स जो हैं वो लगातार बढ़ती चली जा रही हैं और उनको पूरा करने के लिए हर एक व्यक्ति को, हर एक परिवार को काफ़ी बड़ी मात्रा में धन की आवश्यकता पड़ेगी। <clears throat> ऐसे में कमाई बढ़ाने के लिए कई और रास्ते खोजने होंगे, आय के एक से अधिक साधन बनाने होंगे जिससे आप मेहनत करें, अलग-अलग रास्तों से पैसा आए तो आप एक अच्छा जीवन जी सकें, अपने परिवार को जो सुख वो चाहते हैं, जो लग्जरी की चीज़ें वो चाहते हैं, जो संसाधन वो चाहते हैं वो उनको आप उपलब्ध करा सकें। और ये सब सारी चीज़ें जो है एक नंबर से होनी चाहिए, पूरी तरीके से टैक्स का पैसा हो, साफ सुथरा पैसा हो, कहीं कोई उसमें गलत, कोई टैक्स चोरी, कोई गलत गतिविधि में ना संलिप्त हो, इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो पैसों के संबंध में कहा जाता है कि जिन लोगों की किस्मत अच्छी होती है उनको ही अपार धन की प्राप्ति होती है, अन्यथा पैसों की तंगी कभी भी व्यक्ति का पीछा नहीं छोड़ती जिनका भाग्य अच्छा नहीं होता। vastu shastra के अनुसार कुछ ऐसे भी उपाय बताए गए हैं जिनसे बहुत सरलता से, बहुत आसानी से आप आर्थिक तंगी को दूर कर सकते हैं। vastu shastra के अनुसार हमारे आसपास की नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव कम कर दिया जाए अगर, और सकारात्मक ऊर्जा को और अधिक बढ़ा दिया जाए, उसको और सक्रिय कर दिया जाए, एक्टिवेट कर दिया जाए पॉजिटिव एनर्जी को, तो निश्चित ही घर परिवार में सुख और समृद्धि बढ़ती चली जाएगी।
परिवार के सभी सदस्यों को पैसे से जुड़ी कई कोई भी परेशानी फिर नहीं रहेगी अगर आपने अपने घर की शुभ ऊर्जा में वृद्धि कर दी और अशुभ ऊर्जा को कंट्रोल कर लिया तो। यदि किसी व्यक्ति के घर में कोई वास्तु दोष है तो उसे बहुत सारी परेशानियां सहन करनी पड़ सकती हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। इन बुरे प्रभावों से बचने के लिए संबंधित वास्तु दोषों का निवारण किया जाना आवश्यक है। धन की देवी महालक्ष्मी की कृपा प्राप्ति के बाद ही पर्याप्त धन की प्राप्ति किसी व्यक्ति को हो सकती है। ये तभी संभव है जब महालक्ष्मी आप पर कृपा करे। <clears throat> माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए घर में हमेशा साफ सफाई रखने के साथ ही ये उपाय जो मैं आपको बताऊं इसे आपको जरूर अपनाना चाहिए। इस उपाय को अपनाने से कुछ ही समय में सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में उत्पन्न होगी, पॉजिटिव रिजल्ट आपको प्राप्त होने लगेंगे। करना यह है कि प्रत्येक गुरुवार, एवरी थर्सडे, पानी में हल्दी घोल करके पूरे घर में आप इसका छिड़काव करें। ध्यान रहे कि कोई भी भाग या घर का कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए। आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि टॉयलेट्स में आप इसका छिड़काव नहीं करेंगे। घर में किसी भी प्रकार की गंदगी ना हो, ना ही मकड़ी के जाले लगे हों। हल्दी के जल के छिड़काव से घर पवित्र होता है और पॉजिटिव एनर्जी आपके घर में बढ़ती है। इससे परिवार के सदस्यों का मनोबल जो है, उनका कॉन्फिडेंस जो है वो और ऊंचा होता है और सभी कार्यों की पूर्ति आ, होती है। पूरी मेहनत के साथ आप अपने कामों को करते हैं, जिससे आपको सफलता की प्राप्ति अवश्य ही होती है। आपको ये जरूर ध्यान रखना होगा कि जब भी आप हल्दी में पानी मिलाकर के पूरे घर में छिड़काव करते हैं, सबसे पहले आपको शुरुआत अपने घर के पूजा स्थान से करनी होती है। और बार-बार समझाता हूं, पूजा स्थान नॉर्थ ईस्ट में हो तो नॉर्थ ईस्ट से शुरू करते हुए क्लॉकवाइज तरीके से एक जैसे सीधा सर्किल बनाते हैं, जैसे आप मंदिर में परिक्रमा करते हैं उस तरीके से अपने घर में आप छिड़काव करते जाएंगे। इस बीच घर में जितने भी टॉयलेट्स हैं जो पड़ेंगे उनको आपको छोड़ के आगे बढ़ना होगा। टॉयलेट्स में, शौचालय में, बाथरूम में, मैं आपको हर तरीके से समझा दे रहा हूं, टॉयलेट भी बोल रहा हूं, शौचालय भी बोल रहा हूं, बाथरूम भी बोल रहा हूं, आपको उनमें छिड़काव नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। कोई ऐसा कमरा जो बंद रहता हो, जो खोला ना जाता हो, जहां गंदगी ज्यादा रहती हो, स्टोर जैसी जगह, वहां आप छिड़काव इसका जरूर करेंगे। सीढ़ी के नीचे वगैरह आप हल्दी के पानी का छिड़काव जरूर करेंगे। और ये नियम आपको लगातार कुछ समय तक, कुछ गुरुवार, कम से कम 16 गुरुवार आपको ये जरूर करना चाहिए। इससे आप बहुत ही चमत्कारी परिणाम अपने जीवन में अनुभव कर सकते हैं। <clears throat> तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे उपाय और टोटके जो आपको मेरे यूट्यूब चैनल से मिलते हैं ये बहुत पसंद आते होंगे। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करिए। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बनी रहे, आपका जीवन सुखमय और मंगलमय बना रहे। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद। हर हर महादेव। मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।